दोस्तो रिजेंटली होंडा की CBR150R के बारे में अपडेट आए थी कि होंडा जो है CBR150R के पेटेंट को फाइल करवा दिया है और दोस्तो साथ ही ये भी पता चला है कि हॉंडा रिजेंटली इसी सेम प्लाटफॉर्म पे बेस्ट करके एक और बाइक को भी तयार कर रही है CBR150R जो रेट्रो स्टारिंग बाली नेकेट स्पोर्ट सेग्मेन की बाइक होने वाली है और ये अपने एक इंजीन और कई सारी कॉंपोरेंट्स को भी CBR150R से ही शेयर करेगी तो दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हॉंडा CBR150R के बारे में कि ए बाइक कब तक इंडिया में आ सकती है अगर ये इंडिया में लॉंच होती है तो इसके स्पेशिफिकेशन्स क्या रहेंगे, फीचर्स कौन-कौन सी होगी और कितने प्राइस्टेक के साथ लॉंच होगी लेकिन दोस्तो अब जो है इसको इंडिया मार्केट में भी लॉंच किया जाएगा जिसके लिए हॉंडा को जाधा कुछ परेशारी नहीं होने वाली क्योंकि ए बाइक CBR150R के ही सेम प्लैटफरम पे बेस्ट होने वाली है साथ ही कई सारे कॉंपोनेंट्स भी ये दोनों सेयर करेंगी CBR150R का सबसे बेस्ट पार्ट है इसका लुक बाइक के फ्रंट पार्ट के डिजाइन को काफी जादा एट्रेक्टिव बनाया गया है जिसमें आपको एक राउंड सेप में हेडलाइट दी जाती है LDDRS के साथ साथ ही बाइक के इंडिकेटर्स बगरा सभी आपको LED में ही ओफर किये जाएंगे इसके अलावा बात करें तो इसमें जो है आपको एक मस्कुलर फ्यूल टैंक स्प्रिट सेट अप, निवली डिजाइन बॉडी ग्राफिक्स और काफी अच्छी टैंक्स राउट्स दी जाने वाली है जिसके कारण बाइक की फ्यूल टैंक काफी मस्कुलर दिखाई देती है बाइक के लोग को और की जादा प्रीमियम बनाने के लिए बाइक के फ्रेंट में 41 mm के गोल्डेन अपसाइड डाउन फ्रेंट फ्रेंट फॉक्स और रेर में प्रिलोडेट एड़स्टेबल मोनोशॉक सस्पेंसन का यूज किया जाएगा जो बाइक को प्रीमियम लोकिंग के साथ साथ इजी हैंलिंग में भी काफी मदद करती है इसके अलावा बाइक को जो है डायमन फ्रेंट में बेस्ट करके बनाया जाने वाला है जिसके फ्रेंट में 296 mm के हाइडरोलिक डिस्क विट माउंटेट कैलिपर और रेर में 220 mm के डिस्ट बेक का यूज किया जाने वाला है दोस्तो ये सभी इंफर्मेशन इंटेनेशनल मार्केट में अवेलेबल CB150R के है सो हो सकता है इंडिया में लॉंच होने के बाद आपको इन सब में थोड़े बहुत चेंजिस देखने को मिल जाए अब बात कर लेते हैं बाइक के सबसे में पार्ट इसके इंजिन के बारे में तो दोस्तो यहां जो है आपको 149cc की लिक्विड कुलिंग सिस्टेम बाली DOHC इंजिन ओफर की जाएगी जो 17PS तक की पावर और 14NM तक का टॉक जनाइट करने में शक्षम होगी 6-speed transmission के साथ वन सेगिन दोस्तो यह पावर फिगर भी इंटेनाशनल मार्केट की है जो इंडिया में लॉंच होने के बाद चेंज होगी हॉन्डा से भी 150R की वेट 130KG होने वाली है और इसमें आपको 139M की ग्राउन क्लिरेंस दी जाएगी जो मेंली इंडियान मार्केट की यामा एबजेट X और MT15 के साथ कंप्रीट करने वाली है इसलिए दोस्तो एबाइक हॉन्डा CBR150R के साथ ही लॉंच होगी क्योंकि हॉन्डा की CBR150R R15 version 4 से कंप्रीट करने वाली है जिसके बारे में अलग से डीटेल्स में वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक आप आई बोटन और डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं अब इसके एक्सपेक्टेड लॉंचिंग डेट के बारे में बात करें तो ए बाइक आपको सेप्टेमबर से ओक्टोबर के बीच लॉंच होती हुई दिखने को मिलने वाली है जिसका प्राइस इंटेनाशनल मार्केट में 2,100,000 है और ये इंडियन मार्केट में 1.526,000 के बीच ही लॉंच होती हुई दिखने को मिलने वाली है